दोसों यह सबसे सस्ता एर पिस्टल है और इसका प्राइजिंग है अंडर उपीज 6,000 देखते रहे हैं चलिए सबसे पहले इसकी अंबोक्सिंग करते हैं वैसे अगर आप मुझे फॉलो करते हैं तो आपने देखा होगा कि मैंने इस प्रकार का जो एर गन है इसका भी मैंने बनाया है यह है Glock 17 Gen 4 यह काफी महेंगे टाइप का एर गन है और अगर आप कोई सस्ता ऑप्शन धून रहे हैं तो यह सबसे बेस्ट ऑप्शन है अंडर उपीज 6,000 वैसे इससे भी सस्ते एर गन्स मार्केट में अवलेबल है लेकिन वो जो एर गन्स है उनका लुक अलग ह इसका अक्शुल इस प्रकार के गन की तरह दिखता है चलिए सबसे पहले मैं आपको इसके अंबॉक्सिंग करके बताता हूं तो यह है ब्लैंक का एर पिस्टल और यह 0.177 कलिबर का है इसके लिए आपको लाइसेंस की ज़रूरत ने पड़ेगी यहां पर बॉक्स पर इंदर यह रिखें तो प्रड़क्त है उसे इस प्रकार से प्रकार किया हूआ है यूजम अनूल है वारंटी बुकलेट है और यह है वो एर किस्टल काफी है मेटल का बना हूआ है प्राइजिंग के साब से नॉट बाड अच्छा दिखता है इसके अलावा बॉक्स में यह बीज दिया हुआ है और यह पैलेट्स भी दिया हुआ है मतलब कि आप यह बीज आज वल अस पैलेट्स दोनों इस गन में यूज कर पाएंगे तो यह देखिए ऐसा दिखता है यह पिस्टल एकदम रियल गन की तरह दिखता है वैसे यह रियल गन नहीं है एर गन है और मैं यहां पर इसमें चुसिस्टम है यह अलग है यहां पर पीछे यह दिखिए अपको इस प्रकार से पकड़ना है और अपण और आपको ईसे प्ल करना है यह यह पर प्रकार से यह दो मेथड है आपको इस प्रकार से पुल करना है उसके बाद में यह जो भाग है इसे आपको आगे की तरफ पुल करना है ताकि यह अच्छी तरीकी से लॉक हो जाए अब इसमें काफी ज्यादा फोस आ गया है तकरीबन 5 मीटर्स तक आपको accurate results दे सकता है अगर आपका aim अ करते हैं तो जो trigger है उस पर उंगली मत रखिए यहां पर रखिए उसके बाद में आपको इससे फिर से आगे की तरफ इस तरीके से पुश करना है थोड़ा सा effort लगता है यह इतना hard नहीं है अब यह ready है कौकिंग हो चुका है बुलेट्स कहां से आप add करेंगे यह यहां पर जो भाग है इसे अगर आप प्रेस करेंगे तो यह जो chamber है यह भार आ जाता है और अगर आप यहां पर देखें तो यहां पर यह उपर वाला भाग है यहां पर आप बीबी को डाल सकते हैं और यह वाल जो भाग है यहां पर आपको जो pallets है वो डालना है अब यह जो gun है इस इसमें आप तकरीबन 18 BBs दाल के रख सकते हैं और बन कर दीजे इस प्रकार से उसके बाद में आपको सिर्फ फायर करना है इस प्रकार से उसके बाद में आपको फिर से कॉकिंग करना है और फिर से आप फायर कर सकते हैं जो BBs है वो आटमारिकली नेक्स चेंबर में आ है firing करने के बाद यह काम नहीं करने वाला है और दूसरी चीज में कि यह जो trigger है इसमें यहां पर यह lock दिया हुए है यह द्थें यह इस परकार से काम करता है अब यह lock हो गया है ट्रिगर काम करने वाला नहीं है मैं इसे unlock करके firing कर सकता हूँ वैसे ये blank है इसमें कुछ नहीं है तो ये भी एक काफी बढ़िया gun है cost effective gun है और aim practice के लिए आप इसे use कर सकते हैं 0.177 caliber का है इसके लिए आपको license की जरूत ने पड़ेगी वैसे ये real gun तो नहीं है तेक्टरहिये